दिल्ली जल बोर्ड ने बहुत बड़े और महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं जो मेरी समझ से दिल्ली में पानी के सेक्टर में और सीवर के सेक्टर में बहुत बड़ा रिफॉर्म साबित होंगे। अभी तक क्या होता था कि हम किसी भी इलाके में नई पानी की पाइपलाइन लगाते थे, नई सीवर की पाइपलाइन डालते थे और वहाँ पे लोग पानी का कनेक्शन नहीं लेते थे। जबकि जब तक हम पानी की पाइपलाइन डालते हैं तब तक लोग आके हमारे पास डिमांड करते हैं, जी हमारे एरिया में पानी की पाइपलाइन नहीं है, टैंकर से पानी आता है, पाइपलाइन डाल दीजिए, जल्दी पाइपलाइन डाल दीजिए, पानी नहीं आता। और जब पाइपलाइन डाल दी जाए तो लोग कनेक्शन नहीं लेते हैं। कनेक्शन ना लेने का सबसे बड़ा कारण ये होता था कि जो डेवलपमेंट चार्जेस थे और जो इंफ्रास्ट्रक्चर चार्जेस थे वो इतने ज़्यादा थे कि उसको भर पाने में बहुत सारे लोग असक्षम थे, भरना नहीं चाहते थे, जिसकी वजह से पानी की पाइपलाइन डलने के बाद लोग उसमें इलीगल तरीके से कनेक्शन डाल लेते थे, पानी इस्तेमाल करते थे, लेकिन पानी का फॉर्मल कनेक्शन नहीं लेते थे। इसकी वजह से जब आप देखेंगे तो दिल्ली उन शहरों में आता है जो जहाँ पे हमारा एनआरडब्ल्यू, अनअकाउंटेड वाटर ये बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि लोग कनेक्शन नहीं लेते, पानी की पाइपलाइन हमने डाल दी और उसके अंदर डंडी मार के और वो पानी इस्तेमाल करते हैं। जब हमारी सरकार बनी थी तो पहले पाँच सौ रुपये मीटर के हिसाब से डेवलपमेंट चार्ज लिए जाते थे, उसको हमने घटा के सौ रुपये मीटर किया। लेकिन हमने अब रियलाइज़ किया है कि सौ रुपये मीटर के बावजूद भी बहुत ज़्यादा चार्जेस बन रहे हैं। जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो अगर किसी का 200 मीटर का प्लॉट है तो आज की डेट में उसको एक लाख चौदह हज़ार एक सौ दस रुपये देने पड़ते हैं पानी और सीवर का कनेक्शन लेने के लिए। एक लाख चौदह हज़ार एक सौ दस रुपये देने पड़ते हैं पानी और सीवर के कनेक्शन के लिए। अगर किसी का 300 मीटर का प्लॉट है तो आज की डेट में उसको एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ दस रुपये देने पड़ते हैं पानी और सीवर का नए कनेक्शन लेने के लिए। 300 मीटर के प्लॉट के लिए एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ दस रुपये। अब ये बहुत ज़्यादा है। कोई भी 200 मीटर में 300 मीटर में रफली आप मान के चलो लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, इतना लगभग सवा लाख रुपए किसी के लिए भी पानी सीवर के नए कनेक्शन के लिए दे पाना असंभव है। तो आज बोर्ड ने निर्णय लिया है कि लोगों से अब डेवलपमेंट चार्जेस और इंफ्रास्ट्रक्चर चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अब सरकार इन्वेस्ट करती रही है और करती रहेगी।
नई पाइपलाइन लगानी है, नए वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाने हैं दिल्ली के अंदर, नए पंपिंग स्टेशंस लगाने हैं, जितना भी है इस पे सरकारें इन्वेस्ट करती रही हैं। और एक अच्छा शहर बनाने के लिए सरकार की जिम्मेदारी है, हम आपसे टैक्स लेते हैं, उस टैक्स के पैसे से हम इंफ्रास्ट्रक्चर आपका क्रिएट करेंगे, उसकी रिकवरी जो है इसके ज़रिए हम नहीं करेंगे। तो आज से डेवलपमेंट चार्ज और इंफ्रास्ट्रक्चर चार्जेस पानी और सीवर के लिए बंद किए जाते हैं। और अब अगर किसी को पानी और सीवर का नया कनेक्शन लेना होगा तो उसे मात्र दो हज़ार तीन सौ दस रुपये देने पड़ेंगे। पहले जो एक लाख चौदह हज़ार एक सौ दस रुपये देने पड़ते थे 200 मीटर के कनेक्शन के लिए, वो अब केवल दो हज़ार तीन सौ दस रुपये देने पड़ेंगे। कितना भी 300 मीटर के प्लॉट के लिए पहले एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ दस देने पड़ते थे, अब केवल दो हज़ार तीन सौ दस रुपये देने पड़ेंगे। इससे मुझे लगता है कि जितने हमारे एरियाज ऐसे हैं जहां हमने पानी की पाइपलाइन डाल दी है, जहां हमने सीवर की पाइपलाइन डाल दी है, वहां पे बहुत बड़े स्तर के ऊपर लोग पानी और सीवर के कनेक्शन लेंगे और ये सब लोग नेटवर्क के अंदर आएंगे, जिससे जो अनअकाउंटेड वाटर है, जो नॉन रेवेन्यू वाटर जिसको बोलते हैं, वो बहुत बड़े स्तर पे कम होगा। वो सब हमारे मेन स्ट्रीम के अंदर आएंगे और इससे पूरा सिस्टम जो है वो सुधरेगा।